Hi friend, Das plumbing work में स्वागतम। आज मैं सिखाने वाला हूँ कैसे water tank fitting किया जाता है
और कैसे water tank का होल किया जाता है, ठीक है, और कैसे water tank बैठाने से पानी का प्रेशर ज़्यादा रहता है। tank को तीन तरीक़ा से होल किया जाता है। एक है जीआई पाइप जो होता है उसको गर्म करके tank को होल कीजिए, और एक है ड्रिल मशीन जो है उसमें पैना बीट लगा के उसको होल किया जाता है, और एक जो ग्राइंडर मशीन उसमें कोरा बीट लगाकर होल किया जाता है, ठीक है।
दोस्तों, tank को कंपनी तरफ से होल करने का जगह छोड़ा जाता है, उसी जगह में tank को होल करना है, ठीक है। दूसरी जगह में tank को होल कीजिएगा तो उसका स्ट्रेंथ नहीं रह, रहेगा, ठीक है।
दोस्तों, जिस जगह पे आपको tank को होल करना है उस जगह पे पहले आपको मार्किंग कर लेना है, फिर उस जगह पे आपको होल कर देना है, ठीक है। देखिए हम लोग का होल हो गया है। अभी अभी हम लोग tank कनेक्टर को टाइट कर रहे हैं बाहर से, फिर भी भीतर से भी हम लोग tank कनेक्टर को अभी टाइट करेंगे। पहले आपको वॉशर देना है, फिर जो जाम नट है tank कनेक्टर का उसको देकर अच्छा तरीके से रेंच से टाइट कर देना है, ठीक है। देखिए हम लोग अभी रेंच से बढ़िया तरीके से हम लोग टाइट कर दे रहे हैं, ठीक है। देखते रहिए वीडियो में, समझ में तब आएगा। अभी ऊपर वाला जो इनलेट का लाइन है उसका भी हम लोग मार्किंग करके उसको अभी होल करेंगे ग्राइंडर से, ठीक है। ये वाला हम लोग का जो लाइन है इनलेट का, वो वाला हम लोग का कारपोरेशन का लाइन का ज़्यादा प्रेशर है, उसी लाइन से हो हो रहा है। हम लोग एक्स्ट्रा से कोई मोटर व कोई पंप नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। हम लोग अभी उसको अच्छा तरीके से होल कर रहे हैं। देखिए बढ़िया तरीके से होल हो गया है। अभी हम लोग का जो tank कनेक्टर है ये वाला हम लोग हम लोग का जो लाइन है पौने इंच का है, इससे है इससे ही पानी tank में घुसेगा। इसका इसका भीतर में हम लोग tank का भीतर में हम लोग बॉल को लगाएंगे जो ऑटोमेटिक पानी को स्टॉप करेगा, ठीक है। अभी हम लोग जो tank का आउटलेट हो रहा है, जो नल में लाइन जाएगा, ठीक है, उसका ही लाइन हम लोग कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे एगो यूनियन दिया हुआ है और उस पीस को कटिंग कर लिया हूँ। अभी ये वाला यहाँ से ही एयर पाइप उठेगा ठीक है, ये आउटसाइड में है, डायरेक्ट एयर पाइप हो रहा है साइड में, पूरे नीचे उतर जा रहा है। टी को ऐसे ही देना है तो पानी का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे वाल्व क्यों नहीं लगाए हैं, वाल्व ऐसे हम लोग नीचे वाल्व को लगा दिया है। ये वाला एक मंजिला का बिल्डिंग है उसी लिए। देखिए इसमें अभी एयर पाइप का टी छोड़ दिया हूँ, एयर पाइप भी इसमें टी का ऊपरी हिस्सा में एयर पाइप लग जाएगा। ऐसे करने से आपका पानी का प्रेशर ज़्यादा हो, होएगा, ठीक है। अभी एयर पाइप को हम लोग माप लिया हूँ, नाप के tank, tank से ज़्यादा लेना है आपको, एक फुट ज़्यादा लेना है। हम लोग tank, tank को नाप के एक फुट ज़्यादा उसमें ले लिया, ठीक है। उसी तरह से एक फुट से कम लेने से क्या दिक्कत होगा, जब नीचे वाला जो वाल्व को ऑन कीजिएगा ना, तब पानी का प्रेशर फ्लो करेगा तो वो एयर पाइप को जो ऊपर ऊपरी हिस्से से जहाँ पे टी लगाएंगे हम लोग, वहाँ से पानी फ्लो करेगा, नीचे गिरेगा। एयर जब खुलेगा ना तब उसमें इस टी जो लगाया है इससे फ्लो करेगा पानी, इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा लेने हैं, ठीक है। देखिए कैसे डिज़ाइन कर दिया हूँ, ऐसे ही करना। अभी इसमें हम लोग एफ ई बी टी लगाएंगे। एफ ई बी टी लगाने के बाद उसमें एगो एल्बो लगेगा, फिर एगो यूनियन लगेगा, ठीक है। देखिए अच्छा तरीके से टेफ्लॉन टेप देके उसमें थोड़ा सा सल्वेंट सीमेंट लगा के एफ ई बी टी को हम लोग टाइट कर रहे हैं। फिर एगो छोटा पीस लेकर इसमें एल्बो को लगाकर, ठीक है, अभी वो एफ ई बी टी का ऊपर में वो छोटा वाला पीस दे देंगे हम लोग। ये वाला हम लोग का लाइन इनलेट का कॉर्पोरेशन का लाइन है, ये ऑटोमेटिक पानी भर जाएगा। भीतर में हम लोग बॉल कॉक लगाए, लगाएंगे, ठीक है, ऑटोमेटिक पानी को स्टॉप कर देंगे। देखिए ये जो ये वाला हम लोग लगा रहे हैं, ये इनलेट का लाइन है, tank में इसमें पानी भरेगा। अभी हम लोग एक पीस कट रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं इसका, इसमें यूनियन लगेगा। देखिए, और वीडियो में बनी रही, अच्छा लगेगा तो वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर करिएगा, ठीक है। आप लोग ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कौन सपोर्ट करेगा। देखिए यूनियन भी लग गया है। अभी इसका पीस का हम लोग नाप लेंगे। यहाँ पे सॉकेट नहीं था उसीलिए हम लोग यूनियन लगा दे रहे हैं इसमें।
यूनियन का ज़्यादा दाम है, आप लोग सॉकेट ही लगाना, ठीक है। देखिए ये वाला हम लोग अभी नाप ले रहे हैं, इसका भी नाप हो गया है, इसको भी अभी काटिंग करेंगे। काटिंग भी हो गया है, इसको भी हम लोग यूनियन के पार्ट में अच्छा तरीके से ग्लू लगा के उसको लगा दे रहे हैं। अभी उस वो वाला का भी काटिंग करेंगे हम लोग, ठीक है। ये वाला सीधा देख के हम लोग कटिंग कर दे रहे हैं। ये वाला जो हम लोग फिटिंग और tank का काम कर रहे हैं, ये वाला सब एस्टल कंपनी का है, बढ़िया कंपनी है। ये हम लोग अभी ये एस्टल लेकर दस साल से काम कर रहे हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये अच्छा कंपनी है, पच्चीस साल का कंपनी है, कोई भी रिपोर्ट नहीं है। पानी का प्रेशर भी ज़्यादा होता है। अभी देखिए भीतर में हम लोग बॉल कॉक जो होता है उसको हम लोग लगाएंगे। ये वाला ब्रास एल्बो है, पौने इंच बाई हाफ इंच का, ठीक है। इसको अच्छा तरीके से टाइट करके अभी और नीचे वाला जो tank कनेक्टर निकला है ऊपर से, उसमें हम लोग ग्लू लगाकर उसको अच्छा तरीके से लगा देते हैं, ठीक है। बॉल को भी लगा देते हैं। हम लोग का काम अभी हो गया।
दोस्तों सपोर्ट करना, वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना।